Hello friends, Welcome to my channel अज़की वीडियो में आपको ड्रेस में लगाने के लिए फूल बनाना सिखाऊंगी जिसे आप फ्रोक में, किसी भी बलाउज में, किसी भी ड्रेस में अपनी बनाना लगा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज़की वीडियो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए और आपके लिए थोड़ी भी यूस्फुल हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जुरूर कीजिए तो सबसे पहले मैंने कपड़े को फोल कर लिया है इस तरीके से और इसकी लं लंबाई चोड़ाई आप अपने अनुसार थोड़ा बड़ा गटा सब्ते हैं मैंने इसमें 4 रखिए साड़े-4 इसकी चोड़ाई और 5 इसकी लंबाई है इस तरीके से मैंने एक पीस निकाल लेना है ये डवल है कपड़ाई को अ इस तरीके से बराबर काट लेंगे पहले चोटा बड़ा इसे मैं बराबर कर लेती हूं इसके बार हमें इसमें सिलाई करनी है सिलाई हमें बिल्कुल किनारे किनारे यहाँ पर करनी है और इस साइड भी करनी है और किनारे पर हमें थोड़ा सा इसे साइड में खुला रखना है देखिए इस तरीके से इस तरीके से आप बच्चों की ड्रेस के लिए फूल जो होता है फ्लावर आप इसे घर पर बना सकते हैं ड्रेस पर लगाने के लिए तो देखिए मैंने इसमें सिलाई कर लिए थोड़ा सा हम साइड में इसे थोड़ा सा खुला छोड़ देंगे पलटने के लिए और हम ऐसे साइड से इस तरीके से सीधा करूँगे जहां पर हमने इसे खुला छोड़ा है और यहां से भी खुला छोड़ा है देखिए इसे हम सीधा कर लेंगे देखिए मैंने सीधा कर लिया है आप इसमें प्रेस कर लें इसके बाद ताकि ये कपड़ा अच्छे से इसमें फिनीसिंग आ जाती है सिलाईया थोड़ा इसकी ठीक हो जाती है देखिए मैंने ये अब साइड में जहां पर खुलाया यहां पर हम इसमें सिलाई कर लेंगे दोनों साइड पर हम सिलाई कर लेंगे और सिलाई करने के बाद हमें सुई में धागा डालना है और इस तरीके से हमें बीच में बिल्कुल बीच में इस तरीके से हमें सिलाई करनी हैं बिल्कुल पास-पास और उसके बाद हमें इसमें, इह इसे कीच के इस तरीके से खीच के इसमें इसमें गाट लगा लो, एक बीच में, देखे मैं इसे दागे से बांद लिया है, बिल्कुल बीच में, और अब हम इसमें देखे, फ्लावर बनकर तयार है, और अब हम इसमें बीच में बटन लगाएंगे, मेर पे टसल बटन मैंने बनाया है, इस तरीके से हम इसे बीच में सिलाई कर लेंगे इस पर अगर आपको इस तरीका का बटन सीखना है तो इस पर भी मैंने वीडियो बनाई है आप इसमें घर पर बना सकते हैं बटन आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं इस तरीकी का बटन घर पर बना सकते हैं देखिए यह मैंने से इसमें अटेच कर लिया है और यह हमारा फ्लावर बनकर तयार है ड्रेस में लगाने के लिए ब्लाउज में लगाने के लिए आप घर पर बनाए और बहुत ही सुन्दर लगता है वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करकर जुरूर बताएं वीडि